तू फिप्टी के अच्छा अच्छा ये टू फिप्टी का ये इतना पूरा है हमारे खेतों में जो छोटे-छोटे टिड्डे होते न भाई ये वही चीज है ये देखो भाई रेसम के कीड़े हैं जो यहां ऐसे लग रहा गेहूं जैसे फैला के रख दी है सुखवाने के लि लो अरे यार बटे रहतीतर होते तो बहुत बड़े बड़े दिखते भाई वन थाउजन सिक्स हैंड़ प्रती केजी के हिसाब से ये फिस बिकती है और ये जमीन के अंदर मिट्टी के अंदर होती है सांप जैसे ये देख लो भाई यहां डॉग यह देख रहो लकड़ी ख 50 रुपेस का ये मग है यहां भी डिफरेंट डिफरेंट प्रजाती की मचलियां लगी हुई है प्योर सिंगी है यह और एक मार देगा ना बुखार आ जाएगा दो हफ्ते तक नहीं जाएगा बुखार बोल दे बोल दे बोल दे इस वक्त मैं हूँ नागलेंड के दीमापूर सहर के विटनेश डे सुपरमार्केट के पास में और हमारे साथ है एक भीया भीया कहा नाम रोबेल इश्लाम है रहने वाले असाम के हैं और दो तीन दिनों से मैं यहीं हूँ दीमापूर में और रेल्वे स्टेशन पे रात को सो जाता हूं भाई कोलगेट वगयरा करके फ्रेस हो के यहां आ जाता हूं वहीं के साथ थोड़ा टाइम बैठता हूं मार्केट गूमता हूं और आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाला हूं कि जो नागलेंड का दीमापूर सहर है यहां जो हफ्ते में ए मार्केट में कौन कौन सा सुपरफूर देखने को मिलता है तो प्लीज चैनल को अभी से सस्क्राइब कर लिजे वीडियो को लाइक शेयर कोमेंट कर दीजे तो चलिए हमारे साथ वीडियो में बने रही है और घुमाने ले चलते हैं अब आप लोगों को सुपर मार्केट का सुपर फूर दिखाते हैं क्या क्या चीजे देखने के लिए मिलेंगे हां से हेलो ये वाइट माउस है ना और इसका प्राइस क्या है किस प्राइस से बिखता है तो गाइस ये वाइट माउस है और इसका जो रेट है वो थ्री हैंडेट टू पीस में है वैसे तो हम लोग इससे पालते हैं भाई लेकिन ये फूड है यहां का और ये मेढक हैं छोटे छोटे वाले हैं और ये इधर है अभी ऐसे बांद के रखे है ताकि भाग न पाए और दूसरे इधर पॉलिथीन में रखे हुए ये भाई बटेर है छोटे वाले तीतर नहीं और ये मुर्गी है और ये वाई कजबच्चा कब कटेगा तू भाईया तो य सबसे असी चीजा आप लोगों को दिखाते हैं ये देख रहे हो ना रेसम के कीडे हैं भाई ये मेरा भी खाने का मन कर रहा देख रहा हो किस प्रकार से चल रहे हैं रेसम के कीडे मैं को क्या मैं तो पकल लेता हूं भाई मेरे को इन चीजों से डर नहीं लगता देख लो य वीवर माव से कया अरे यार ये बहुत नायाब चीज है निस देखो यह वह इंद सूखा रखाए अर ये मचली आपके बहुत प्रोजाती का है और ये देख रहा हूँ ये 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 मचली एजमीन के नीचा नीचे पाई जाती है तो इसे मसाला लगा के सुखवा के यहां रखे हुए और यह भाई पॉर्ख है यहां पॉर्ख का मीठ है भाई यह पर बटेर प्राइस कितना है अंटी 200 पर पीस जोड़ा तो भाई 200 रुपिया का जोड़ा है यह मज़ा आजाएगा ना मसाले के साथ लगा के खाने में इसको घोंगा है इधर बहुत जबर जस्त भाई यह थैली वाले भाईया आप लोगोंने मेरी कोई वीडियो देखे जिसमें मैं मेड़क खा रहा हूँ अगर देखी है तो कमेंट करके जरूर बताना यह देख रहो यह अब इधर तक मसाला उसाला सब्जी उब्जी वाला और यह थोड़ा डिफरेंट कलर का मस्रूम है। इसका प्राइस क्या है। इसका फ्रॉप्ति Assessment 250 का यह बताना बहुता है पहला है। वह भाईया देख लो 250 का ये इतना पूरा है और वाजबर जयस्त है इसको मैंने टेस्ट किया था बहुत अच्छा स्वाद लगता इसका तो आप लोग भी कभी मौका मिले तो इसे टेस्ट कीजिएगा क्योंकि स्वाद है बहुत बढ़े आए भाई इस तरफ लेके चलते हैं है और ये जिंगा है छोटा वाला जिंगा और ये ड्राइ फिस है ये भी फिस है लेकिन डिफ्रेट है अंटी ये इसका प्राइस कितना है वन पीस अंटी बताए गया भी और नहीं मालूम इसको ये वन पीस अच्छक एक हजार छेसो भाई वन थाउजन सिक्स हैंडेट प्रती केजी के हिसाब से ये फिस बिकती है और ये जमीन के अंदर मिटी के अंदर होती है सांप जैसे और देख रहे हैं कुछ इस प्रकार से ड्राइ करके मस्त तेल मसाला लगा के यहां रखे हैं वा जबर जस्त भाई जबर जस्त है आर ये और ये सपर मार्केट है कुछ इस प्रकार से सजीए उस तरफ फल है उस तरफ सबजीयां है इस तरफ पूरा जो है इधर इदर सब्जीयां वगारा है मसाला वगारा है तो इस तरफ बैंबू के जो समान बनते हैं वो चीज़े इदर रखी गई तो चलिए आप लोगों को और दिखाते हैं बढ़िया बेहतरी तरीके से वो अधर ठेड़ सारे डोग रखें अभी आप लोगों को तो मैंने डोग दिखाया ही नहीं भाई भाई रेसम के कीड़े हैं जो यहां ऐसे लग रहा गेहूं जैसे फैला के रख दी है सुखवाने के लिए और इसका रेट है न मार्केट में आप लोगों को तरह तरह के सुपर फूड देखने के लिए मिल जाएंगी अच्छा ग्रीन कलर का मैंने आप लोगों को यह नहीं दिखाया था यह देखें ग्रीन कलर का यह रेसम का कीड़ा है इसका प्राइज अर्यार यह बहुत जबर जबर जस्क्यार अच अब ही जिन्ना है कुछ मर गये हैं इस तरह देख सारे वो रेसम के कीड़े इदर फैला के रख के गए वह वह ही है भाई टिड़ा है चोटा वाला अंडे है इदर वो साइट वो ड्राइ फिस है वो वाला है ना जो है वो पॉर्क है शूड का मस्त मार्केट है इदर देखो मेढक शोटे-छोटे वाले अब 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 बहुत अच्छा लगा यार हमको यह मार्केट भून के मज़ा आ गया यहाँ ज्यादा तरह ना मेढक और यह वो जो भूंगा है ना नदी में मिलते हैं वो कुछ कुछ लोग यहां आते हैं न भाई उनको थोड़ा डिफ्रेंट लगता है पर यह बहुत अच्छा लगता है उनको देखके यह भी है कोई लेकिन यह साइद पानी में पानी से निकाला जाता है इसे पानी में होता है साइद इसको क्या बोलते हैं इसको पानी में मिलता है यह बहुत जबर जाजता देखो यह मेरे को मज़ा रहा है इसको हाथ में लेके देख रहे हो कुछ जिंदे कुछ मर गये बाई बोका बोलते हैं यह भूंगा फिर से आ गया है यह कितना प्राइस है फिप्टी प्रती अच्छा यह देखो बाई 50 र आओ कभी यह मार्केट से यह लेके जाओ खाओ देखो मस्त टेस्ट है इसका और यह मस्रूम है हमारी दर थोड़ा मस्रूम डिफरेंट होता है लेकिन इस तरफ का उकुरमुत्ता जी से मस्रूम है भाई तो यह भी काफी अच्छा है अब है इसको पत्थर में बांद के तो अलाग अलाग है जा हाँ इदर मुर्गिया है देशी है इदर बतक है जोटी वाली मुर्गिया सबसे भयांनक वाले मुर्गां है य्ये और इनकी कीमत बहुत जादैं यह वाले कि तो होगे 1500 उर्पिया जान 15100 होगे लेकर इसे मोल प्रेंदर होकिया है nailed audio Одसम प्रजातियां की मचलियां जो सुखा कर उसमें तेल मसाला लगा कर बाकाइदे रखा गया भाई खुस्बू बहुत जबर जस्ता रही है वन थैली हाओ मच वन फिप्टी वन थैली वन पीस एक पैकेट भाई वन फिप्टी का एक पैकेट है इसमें छोटे छोटे टिंगो टिंगो जैसे मेंड़ा क्या है जबर जस्त मसाला लगागे खाने का आना नहीं कुछ हो रहाएगा